नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल पर। तो दोस्तों, rajasthan bstc college allotment 2022 को लेकर आप सबके लिए इस समय की बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। rajasthan bstc college allotment की सीट बढ़ोतरी को लेकर, द्वारा काउंसलिंग को लेकर दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे। इसी के साथ दोस्तों, आपकी पहली लिस्ट की जो तारीख है वो क्या रहने वाली है, कब तक आपकी पहली लिस्ट आएगी, अपडेट आएगी दोस्तों, आपकी 2000 सीट बढ़ेंगी। अगर सीट बढ़ोतरी होगी तो दोस्तों आपको काउंसलिंग के लिए दोबारा से यहाँ पर समय दिया जाएगा, दोबारा से आपकी काउंसलिंग होने वाली है। अगर पहली लिस्ट से पहले दोस्तों यहाँ पर आपकी सीट बढ़ जाती है तो। वहीं दोस्तों इसकी कट ऑफ में क्या बदलाव आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि 2000 सीट से आपको काफ़ी ज़्यादा अंतर देखने को मिल सकता है। rajasthan bstc college allotment की पहली लिस्ट को लगभग काफ़ी समय हो चुका है, एक नवंबर को रिजल्ट आया था, इसके बाद काउंसलिंग तीन दिसंबर तक हुई थी। उसके बाद दोस्तों काफ़ी समय हो चुका है, लगभग डेढ़ महीना हो चुका है रिजल्ट को आए हुए दोस्तों, और अभी तक पहली लिस्ट जारी नहीं हुई है। तो पूरी जानकारी इस वीडियो मिलने वाली है दोस्तों, वीडियो को पूरा जरूर देख लेना। साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि rajasthan bstc college allotment की सभी प्रकार की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो डी एल एड काउंसलिंग नई नब्बे हज़ार का प्रवेश अटका। प्रारंभिक शिक्षा विभाग के पंजीकरण शिक्षा विभाग की लेट लतीफ़ी इन दिनों चूरू जिले के 700 और प्रदेश के नब्बे हज़ार स्टूडेंट भारी पड़ रहे हैं। डेढ़ महीने पहले डी एल एड एग्जाम का रिजल्ट घोषित हुआ था, रिजल्ट काफ़ी जल्दी आ गया था, लेकिन दोस्तों काउंसलिंग में काफ़ी समय लग रहा है और डेढ़ महीने का समय हो चुका है और सेशन भी विलम्ब है। इस वजह से स्टूडेंट काउंसलिंग नहीं होने से अभ्यर्थी एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं और ना ही वो अन्य क्लास में एडमिशन ले पा रहे हैं, क्योंकि उनको उम्मीद है कि उनका बीएसटीसी में सिलेक्शन हो जाएगा। वहीं दोस्तों बीएसटीसी की लिस्ट को जारी करवाने को लेकर जो नीरू भारद्वाज हैं, मुख्य निदेशक हैं, उनका क्या कहना है कि मेरिट और कॉलेज सीट के आधार पर काउंसलिंग की तैयारी है। इस बार सीट में बढ़ोतरी होने की उम्मीद है, इसलिए काउंसलिंग में विलंब हुआ है। जल्द ही इस संबंध में आदेश जारी हो जाएंगे। तो दोस्तों हाईकोर्ट में कुछ भर्तियां थी, उनको भी यहाँ पर लंबित रखा गया है। इसके अलावा आपकी कुछ कॉलेज हैं बीएसटीसी की, इनको भी दोस्तों यहाँ पर कॉलेज को शामिल करवाने को लेकर हाईकोर्ट में याचिका लगी हुई थी और ऐसे में आपकी सीट बढ़ सकती हैं। अगर कॉलेज की सीट बढ़ेगी, लगभग आपकी 2000 के आसपास सीट बताई जा रही है, तो काउंसलिंग भी दोबारा स्टार्ट होगी और काउंसलिंग के लिए कम से कम पाँच से छः दिन का दोबारा से समय मिलेगा। इसमें आप कॉलेज कम ज़्यादा कर सकते हैं, या फिर दोस्तों पहली लिस्ट के बाद अगर सीट बढ़ाई जाती है तो सेकंड लिस्ट में आपको काउंसलिंग के लिए मौका दिया जाएगा, लेकिन काउंसलिंग आपकी द्वारा से हंड्रेड परसेंट होगी। तो इसीलिए बीएसटीसी की पहली लिस्ट में समय लगे, क्योंकि पहली लिस्ट से पहले ही कॉलेज बढ़ जाएंगी। और जो अपडेट है उसके अनुसार दोस्तों इसी सप्ताह में ऑनलाइन विकल्प के आधार पर आपको शिक्षा विभाग की ओर से कॉलेज आवंटन किया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, इसी सप्ताह में आपको कॉलेज आवंटन हो जाएगा और इसको लेकर खुद नीरू भारद्वाज ने कहा है।
तो ये देख सकते हैं नीरू भारद्वाज हैं जो समन्वयक है पी डी एड विभाग के। मेरिट और कॉलेज सीट के आधार पर काउंसलिंग की तैयारी इस बार सीट में बढ़ोतरी होने की उम्मीद है, इसीलिए काउंसलिंग में विलंब हुआ है। जल्दी संबंध में आदेश जारी होंगे। और पाँच लाख तैंतीस हज़ार विद्यार्थियों ने परीक्षा दी थी, नब्बे हज़ार छात्रों ने रजिस्ट्रेशन कराया था काउंसलिंग के लिए। इससे पहले दोस्तों छियासठ हज़ार छात्रों ने काउंसलिंग कराई थी 2021 में। तो कट ऑफ की बात करें, देखिए कट ऑफ में आपको बदलाव देखने को मिलेगा। जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ है, मिनिमम कट ऑफ बताया था दोस्तों मैं आपको, 400 प्लस रहेगी। और वहीं ओबीसी की बात करें तो ओबीसी की आपकी 380 प्लस कट ऑफ रहेगी, यानी इससे कम नहीं जाएगी, पहली लिस्ट में इससे ऊपर ही जाएगी 20-30 नंबर। और वहीं दोस्तों एससी कैटेगरी की कट ऑफ की बात करें 360 प्लस, यहाँ पर भी ऊपर ही जाएगी कट ऑफ। ये मिनिमम नंबर है, इससे नीचे नहीं जाएगी दोस्तों। सेकंड लिस्ट में 20 अंक कम हो जाएगी। एसटी कैटेगरी में आपकी जो कट ऑफ है वो 330 से ऊपर कट ऑफ आपको देखने को मिलेगी। वही एमबीसी कैटेगरी की अगर बात करूँ तो एमबीसी में 375 प्लस और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी कट ऑफ की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में आपकी 380 और 400 के मध्य कट ऑफ रहने वाली है। तो कट ऑफ में भी आपको बदलाव देखने को मिलेगा और इस बार आपकी सीट बढ़ोतरी होती है तो दोबारा से आपको काउंसलिंग का मौका भी दिया जाएगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें बीएसटीसी की latest news के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।